करनाल के कस्वा त्रावडी में नीलो खेडी विधान सभाशेतर के कॉंगरसी उमीदवार ग्यान सरोता के लिए वोट की अपील करने के लिए त्रावडी में एक विशाल किसान रैली का आयोजन किया गया इस्रेयली में मुख्य अतिती तोर पर हर्याना के मुख्य मंतरी भुपेंदर सिंग हुड़ा पहुंचे हजारों की संख्या में पहुंचे किसानों को देखकर मुख्य मंतरी भी गदगद हो गए मुख्यमंत्री ने मंच पर पहुँच कर जम कर केंदर सरकार को आड़े हाथू लिया मुख्यमंत्री का कहना था कि सरकार की गलत नीतियों के कारण ही किसान परेशान है उन्होंने कहा कि पिछले कुछ दिनों से जैसे धान और कपास के रेट गिरे हैं वह चिंता का विशे है जिसको लेकर उन्होंने परधान मंत्री नरेंदर मोधी को चिठी लिखी है अगर केंदर सरकार द्वारा जल्द ही किसानों के लिए ना सोचा गया तो किसानों के हक के लिए उन्हें धरने पर बैठना पड़ा तो भी वह पीछे नहीं हटेंगे मुख्यमंत्री ने त्रावडी अनाजमंडी का भी दौरा किया और आर्टियों से धान के बारे में जानकारी भी हासिल की जो जीरी पंदरा सो नो जिसका पंदरा दिन पहले 3500 था भाव वो 2200 रुपे बिकरी है 2400 रुपे बिकरी है जो मशीन से निकाली गई है हाथ से निकाली गई है वह 2700 रुपे तक में बिकी वह तो यह बड़ा भारी नुक्सान हो रहा है एक एकड़ पर किसान का कम से कम 25,000 से लेकर 40,000 रुपे पर एकड़ घाटा हो रहा है और मैंने परदान मंत्री जी को भी लिखा है कि यह जो हो रहा है यह क्या कारण है और इसके उपर उचित कदम उठाया जाए जल्दी से जल्दी और यह खाली जीरी में नहीं हमने गेहूं का बोनस मंगा था उसमें भी वह हो गया और कपास का भी जो भाव की सान को बहुत तकलीफ है और मैंने कहा है की बहुत कदम उठाएं उचित कदम उठाएं नहीं तो कोई भी बी कड़ा कड़ा कारा स्टैंड में भी ले सकता हूं जा educational ने म्हों मेरे दर दीन करताघा है लीन trademark के उर Fusion को लेकिज़ दूए मुख्यमंत्री का यह चुनावी स्टंट किसानों को कितना भाता है यह आने वाला समय ही बताएगा इंडिया 24 के लिए करनाल से जोगेंदर सिंग की रिपोर्ट